नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। हम सभी के जीवन में वास्तुशास्त्र एक अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वास्तु के नियमों को ध्यान में रखकर निर्माण किया गया कोई भी भवन हमेशा शुभ फल देता है। दोस्तों, प्रत्येक घर के मुख्य द्वार पर एक दहलीज होती है जो घर के अंदर और बाहर के जीवन को विभाजित करती है। किसी भी घर की संस्कृति, आदर, मान और मर्यादा को उस घर की दहलीज से जोड़कर देखा जाता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे घर के मुख्य द्वार पर बनी हुई दहलीज का क्या महत्व होता है और दहलीज पर बैठकर हमें कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में सुख समृद्धि लाने के लिए दहलीज पर कौन से चिन्ह बनाए जाने चाहिए, तो चलिए बिना देरी किए जान लेते हैं दहलीज के विषय में हमारा वास्तुशास्त्र क्या कहता है। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूले। सबसे पहले हम समझते हैं कि दहलीज क्या होती है। तो किसी भी वास्तु के प्रवेश द्वार पर नीचे की तरफ से थोड़ी सी ऊंची उठी हुई लकड़ी की चौड़ी पट्टी बनी हुई होती है, जिसे दहलीज कहते हैं। हमारे घरों में मुख्य द्वार पर दहलीज बनी होती है, जो एक प्रकार से हमारे घर की सीमा रेखा होती है। कई लोग इस पट्टी के दोनों तरफ लोहे की कीले, पुराने सिक्के या घोड़े की नाल लगाते हैं, जिससे घर को नजर दोष से और नकारात्मक शक्तियों से मुक्त रखा जा सकता है। आजकल कई जगहों पर लकड़ी की दहलीज के स्थान पर पत्थर की दहलीज भी बनी हुई होती है। दूसरी बात, वास्तुशास्त्र में दहलीज का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। वास्तु के अनुसार घर का मुख्य द्वार ये चौकोनी होना चाहिए, परंतु यदि वहां पर दहलीज ना हो तो इसे नीचे की तरफ से कोई आधार नहीं होता है, जिससे इसकी चौखट पूरी नहीं हो पाती है और इसका आकार तिकोना हो जाता है, जो वास्तु की दृष्टि से घर के लिए अशुभ माना जाता है। तीसरी बात, वास्तु के अनुसार घर की दहलीज चंद्र, सूर्य और पृथ्वी का प्रतीक होती है। दहलीज की बाहरी वास्तु सूर्य ऊर्जा से, मध्यम वास्तु पृथ्वी की ऊर्जा से और दहलीज के अंदर की वास्तु चंद्र ऊर्जा से प्रभावित होती है। जैसा कि हम ये भी जानते हैं कि हमारे आसपास सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जाएं होती है। इन दोनों ऊर्जाओं में संतुलन बनाए रखने के साथ साथ सूर्य, चंद्र और पृथ्वी द्वारा घर में आने वाली ऊर्जाओं का भी संतुलन रखने के लिए घर के मुख्य द्वार पर दहलीज का होना आवश्यक होता है। इन सभी ऊर्जाओं में संतुलन होगा तो घर में अपार सुख शांति रहती है और वहां रहने वाले लोगों की उन्नति होती है। चौथी बात, यदि घर के प्रवेश द्वार पर दहलीज नहीं होगी तो ऐसे घर की सीमा रेखा पूरी नहीं हो पाती है और ऐसे दरवाजे से नकारात्मक शक्तियां घर में आसानी से प्रवेश कर सकती है।
इसलिए घर में dahleez होना बहुत आवश्यक है। पांचवी बात, वास्तु के अनुसार घर की परेशानियों का कारण घर के मुख्य द्वार से संबंधित कुछ वास्तु दोष होते हैं, लेकिन द्वार पर dahleez लगाकर इन वास्तु दोषों को कम किया जा सकता है। छठी बात, वास्तु के अनुसार जिस घर की dahleez स्वच्छ, सुव्यवस्थित, सुसज्जित हो, उस घर में maa lakshmi की कृपा से कभी आर्थिक परेशानी नहीं होती। छठी बात, dahleez की पूजा कैसे करें? हमारी संस्कृति में प्रतिदिन dahleez को पूजने की परंपरा है। dahleez हमारे घर की लक्ष्मण रेखा ही नहीं, बल्कि ये हमारे घर की मर्यादा और मान सम्मान होती है। इसी dahleez से चलकर maa lakshmi हमारे घर में प्रवेश करती है, तो इसलिए शास्त्रों में dahleez पूजन को बहुत महत्व दिया गया है। यदि प्रतिदिन संभव ना हो तो किसी भी विशेष त्योहार पर, उत्सव, विवाह या समारोह के दिन विशेष रूप से dahleez की पूजा की जाती है। dahleez को पानी से धोकर रंगोली बनाई जाती है। dahleez पर हल्दी कुमकुम चढ़ाकर सुबह और शाम को दीपक जलाया जाता है। त्योहार या समारोह पर dahleez को गेरू से लेपा जाता है, फूल और प्रसाद चढ़ाया जाता है। घर का प्रत्येक सदस्य dahleez पर नतमस्तक होकर नमस्कार करता है और आशीर्वाद पाता है। सातवीं बात, dahleez पर हमेशा रंगोली बनाकर रखे। dahleez के दोनों ओर स्वास्तिक, शुभ लाभ, ओम और श्री के चिन्ह जरूर बनाए। ये बहुत ही शुभ चिन्ह होते हैं। इसके अलावा लक्ष्मी के पैरों के चिन्ह भी dahleez पर बनाना शुभ माना गया है। ये चिन्ह प्रतिदिन रंगोली से बनाए तो बहुत लाभकारी होते हैं, लेकिन यदि संभव ना हो तो इन्हें पेंट करवा सकते हैं या स्टिकर लगा सकते हैं। आठवीं बात, यदि घर में dahleez ना हो, पुराने जमाने में शायद ही ऐसा कोई घर होता था जिस घर में dahleez नहीं होती थी। घर की dahleez को लांघकर ही घर में नववधु प्रवेश करती है। dahleez के अंदर का जीवन सुरक्षा की हमी देता है और मर्यादा का एहसास होता है। लेकिन आजकल फ्लैट सिस्टम ज्यादा प्रचलित है, इसलिए कई घरों में dahleez नहीं होती है। लेकिन वास्तु की दृष्टि से ऐसा होने पर घर में समस्याएं आ सकती है। इसलिए इस नकारात्मक शक्ति को कम करने के लिए आप घर पर dahleez अवश्य बनाएं। यदि dahleez बनाना संभव नहीं है तो कम से कम एक पीली रेखा बनाकर उसे dahleez मानकर उसकी पूजा करें। इससे वास्तु दोष काफी हद तक कम किए जा सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान में रखें कि कई बार महिलाएं dahleez पर बैठकर भोजन करती है या dahleez पर बैठकर ही कोई अन्य कार्य करती है या किसी के साथ बातचीत करती है, लेकिन vastu shastra में इसे अशुभ माना गया है। जो भी स्त्री dahleez पर बैठती है वह घर में आने वाले देवी देवता, maa lakshmi या सकारात्मक ऊर्जाओं के मार्ग में बाधा निर्माण करती है। इसलिए dahleez पर बैठना सर्वथा अनुचित माना गया है। तो दोस्तों, ये थी वह महत्वपूर्ण बातें जो dahleez के विषय में हमें जाननी आवश्यक थी। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय shri krishna, जय maa lakshmi अवश्य लिखें। धन्यवाद।